Hello everyone, this is Sumit Kumar. I hope आप लोग बहुत अच्छा होंगे और बहुत अच्छा मैथमेटिक्स कर रहे होंगे। आज का वीडियो थोड़ा डिफरेंट है। आज हम लोग बात करेंगे यूपीएससी मैथ ऑप्शनल के बारे में। आ, अभी आ, लगभग मेरे ख्याल से एक महीने से आ, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स के मैसेजेस और आ, अपने मेल्स आए हैं जो यूपीएससी का एग्ज़ाम देना चाहते हैं और वो मैथ्स फील्ड से हैं और अच्छे जगह से उनका बीटेक चल रहा है और कुछ लोग ग्रेजुएशन भी कर रहे हैं, किसी का पोस्ट ग्रेजुएशन भी है और वो यूपीएससी में मैथ्स ऑप्शनल रखना चाहते हैं। और उनको कहीं से किसी सीनियर्स ने जो यहाँ से पढ़े थे मैथ्स नेट के लिए, पीएचडी के लिए, उन्होंने शायद उनको रिकमेंड करा कि ये है सर, यहाँ पढ़ सकते हैं आप। उन लोगों के मैसेजेस आए हैं, मेल्स आए हैं कि सर हम लोग यूपीएससी मैथ्स ऑप्शनल का क्लास करना चाहते हैं, क्या आपके यहाँ क्लास होती है या नहीं। इसके संबंध में हम लोग इस वीडियो में बातचीत करेंगे। तो यस, अभी तक हम लोग कुछ so so called like from last four years बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं थे यूपीएससी मैथ्स ऑप्शनल के लिए, लेकिन इस बार से हम लोग चूँकि हर साल कुछ बच्चों का रिक्वेस्ट आता रहता है यूपीएससी मैथ्स ऑप्शनल के लिए, इस बार से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं यूपीएससी मैथ्स ऑप्शनल और ये स्टार्ट होगा सात जून से, सेवेंथ ऑफ जून से ये यूपीएससी मैथ्स ऑप्शनल का क्लास हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं ऑनलाइन लाइव। ऑफलाइन भी क्लासेस स्टार्ट होंगी कुछ दिनों के बाद, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग बाद में बातचीत करेंगे, अभी ऑनलाइन के लिए होगा। तो जो भी स्टूडेंट्स यूपीएससी में मैथ्स ऑप्शनल रखना चाहते हैं और जिनका मैथ्स पे अच्छा खासा पकड़ है, आई मीन मैथ्स में अच्छा खासा पकड़ का मतलब हो गया कि जिन्होंने अप टू ग्रेजुएशन मैथमेटिक्स को पढ़ा है। हो सकता है कि कुछ रियल एनालिसिस का वर्ड आपने ना सुना हो, बीटेक वाले बच्चे नहीं सुन पाते, लेकिन थोड़ा बहुत आपके टच में हो मैथमेटिक्स। फॉर एग्जांपल जैसे लीनियर अलजेब्रा के कुछ topics, eigen values, right, vector spaces and so and so forth, आप ordinary differential equation, partial differential equation, linear programming problems, तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं एक ग्रेजुएशन लेवल पे स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाता है, चाहे वो बीएससी के फॉर्म में हो या फिर वो बीटेक कर रहे हो, ठीक है। अगर आप इससे ज़्यादा पढ़े हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो ये इस कोर्स का एक प्री रिक्वेस्ट है कि ये सब चीज़ें आपको एटलीस्ट कम से कम देखा सुना हो, ऐसा नहीं कि आप ब्लैंक हो कंप्लीटली और मैथ्स ऑप्शनल आपने ले लिया। मैं ये नहीं बोलूँगा कि नहीं होगा, होने के चांसेस मतलब आपको बहुत काम करना पड़ेगा उसके लिए, ठीक है। लेकिन जिनका मैथ्स में अच्छा खासा पकड़ है।
जिन्होंने मैथ्स को देखा है, समझा है और जिनको एक मैथ में इंटरेस्ट भी है पढ़ने का, तो ये मैथ ऑप्शनल उनके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। बहुत लोग इस ख्याल से मैथ्स ऑप्शनल को ले लेते हैं कि ये स्कोरिंग है, उस वजह से मत आइए इस फील्ड में, है ना। हर सब्जेक्ट अपने अपने जगह पर स्कोरिंग है। हाँ, मैथ्स के कुछ फायदे हैं, है ना, ये फायदे हैं। फायदे इन इन द सेंस है कि आप अगर आप यहाँ सही आंसर लिखें तो कोई मार्क्स नहीं कटेगा आपका। अगर आपने थोड़ा गलत है तो गलत है, वो वो सही नहीं हो सकता। कुछ प्रोस एंड कॉन्स हर सब्जेक्ट्स के होते हैं, ठीक है। तो ये नहीं कि ये सब्जेक्ट के मार्क्स बहुत अच्छे आते हैं इसलिए इसको रख लेते हैं। पहला चीज़ आपका एक इंटरेस्ट भी होना चाहिए, ओके, क्योंकि ये मैथ है, राइट। यहाँ पे प्रूफ चलेंगे, सब कुछ सोचना भी पड़ेगा। कुछ सब्जेक्ट जैसे abstract algebra, group theory, ring theory, ये सब चीज़ें बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए नया होता है जिन्होंने पहले उस रिगरस वे से मैथमेटिक्स को नहीं पढ़ा है, तो यहाँ पे सोचने में आपको दिक्कत होगा। Real analysis, upsilon delta definitions, continuity, ये सारी चीज़ों पे बातचीत, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, चलो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस थोड़ा आपने पढ़ा होगा, रेसिड्यूज एंड, बट उसके थोड़ा डिटेलिंग में अगर जाएंगे, जो क्वेश्चन आजकल ट्रेंड में चल रहा है यूपीएससी का, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन अगर आपने चीज़ों को समझा है और समझने की कोशिश करी है, तो ये बैच आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो हम लोग 7 जून से यहाँ जो आप देख रहे हैं, पहले सिलेबस आप लोग को पता ही होगा, बट एनीवे मैंने ये जानबूझ के लिखा है ताकि आप लोग देख लो कि आपके टच में क्या क्या है, राइट। जैसे पेपर 1 में लीनियर अलजेब्रा है, कैलकुलस है, एनालिटिक ज्योमेट्री ओडी है, डायनेमिक्स एंड वेक्टर एनालिसिस है। कुछ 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 चीजें तो आप लोग देखे होंगे ये सेक्शंस, राइट। 11 ट्वेल्थ में भी थोड़ा बहुत अगर आपने मैथ्स पढ़ा है तो आपको पता होगा कि वेक्टर है ना, वहाँ पे जो वेक्टर एनालिसिस होता था टू डी थ्री डी में वो पार्ट, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन थोड़ा बहुत प्लस टू के चीज़ों में आपने देखा होगा, कैलकुलस पार्ट देखा होगा, कंटिन्यूटी डिफरेंशियलिटी कैसा है, बस उसी का थोड़ा सा जनरल वर्जन है ये, ठीक है। इट्स नॉट सो मच कि बहुत ही नया चीज़ है। अगर वो बैकग्राउंड आपका है इलेवन ट्वेल्थ का, तो ये सारी चीज़ें आपकी अच्छे से हो जाएंगी, थोड़ा सा मेहनत और सही डायरेक्शन, राइट। डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी एग्जाम देते हैं, यूपीएससी नहीं, कोई भी एग्जाम देते हैं कि जाना किधर है और कैसे जाना है, तो वहाँ पे एक मेंटरशिप, वहाँ एक गाइडेंस बहुत हेल्पफुल होता है, ठीक है। तो ये सेक्शन हो गया। हाँ, बहुत लोगों के लिए ये सेक्शन नया हो सकता है, राइट, ओके। और डायनेमिक्स स्टैटिस्टिक्स, ये चलिए ठीक है, ये तो बात अलग है, वो हम लोग बातचीत करेंगे। ये नया हो सकता है, जैसे वेक्टर स्पेसेस हो गए, इसमें जो ग्रुप थ्योरी के कॉन्सेप्ट्स हैं कैसे यूज हो रहा है, डायमेंशंस हो गए, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन हो गया, रैंक नलिटी थ्योरम हो गया, matrix representation of a linear transformation हो गया, राइट। अपना सिमिलैरिटी, डायगोनाइजेबिलिटी, उसके लिए जो इन्वर्टिबल मैट्रिक्स हम लोग टी फाइंड करते हैं वो निकालना, या मैट्रिक्स देके उसके पावर्स को निकालना, ये सारी चीजें जो है तो कुछ लोगों के लिए नयापन हो सकता है, लेकिन आसान है, चीजें हो जाती हैं अगर इंटरेस्ट है तो, सीखने का भूख है, चीजें हो जाएंगी। कमिंग बैक टू पेपर 2, अब जैसे एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा है, ये बीटेक वाले बच्चों के मतलब उसमें है ही नहीं, लेकिन जो बीएससी में है उनको पता है कैसे है।
रियल एनालिसिस वो भी ऐसा ही है, मतलब वो ये कैलकुलस और रियल में बहुत गैप हो जाता है। यहाँ पे चीजें थोड़ी रिगरस होने लगती हैं, है ना। रिगरस इन द सेंस कि आपको हर चीज का एक थोड़ा सा बेसिक वे से प्रूफ, फंडामेंटल वे से आपको प्रूफ लिखना पड़ता है, तो वो पार्ट हो गया। कॉम्प्लेक्स एनालिसिस ठीक है, थोड़ा बहुत आप मैनेज कर सकते हैं, बट ये दो टॉपिक्स जो हैं, ये पार्टिकुलरली ये दो टॉपिक्स थोड़ा सा बहुत सारे स्टूडेंट्स को यहाँ स्ट्रगल करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि बहुत टफ है चीजें, ऐसा इसलिए है क्योंकि ये बहुत ही बेसिक सब्जेक्ट्स है, है ना। यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट आप ग्रुप पढ़ोगे तो एकदम एब्स्ट्रैक्ट है, नाम ही एब्स्ट्रैक्ट है, तो वहां पे चीजें आपको थोड़ा थिंकिंग करनी पड़ेगी, सोचनी पड़ेगी, अच्छा ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है। एक बोल देगा एक पार्टिकुलर चार ऑर्डर का एक ग्रुप बताओ जो कि नॉन अबेलियन है, उसका कैले टेबल बताओ, राइट। एक रिंग दो जहां पर कि आ, उसका एक सब रिंग हो जहां पर यूनिटीज डिफरेंट हो। ये सब दस दस मार्क्स में आपके यूपीएससी के क्वेश्चन में आया हुआ है, दस दस मार्क्स का ये क्वेश्चन, ठीक है। क्या क्वेश्चन है कि आपको एक रिंग दे दिया गया है और बोला गया है रिंग विथ यूनिटी है, तो क्या इसके पास एक सब रिंग हो सकता है जिसका यूनिटी डिफरेंट हो। इस टाइप से एग्जाम्पल कंस्ट्रक्ट करने के लिए बोला गया कि आप एग्जाम्पल दो और वहां थोड़ा सा जस्टिफाई करो उसको। दस मार्क्स का ही क्वेश्चन है। दस मार्क्स का ही क्वेश्चन है कि चार ऑर्डर का कोई ग्रुप है तो चार ऑर्डर का ग्रुप एक साइक्लिक ग्रुप का एग्जाम्पल दो और एक नॉन साइक्लिक का एग्जाम्पल दो और अच्छे से उसका कैले टेबल बनाओ। ये दस मार्क्स का क्वेश्चन है। अब चीजें थोड़ी सी जब आप पहले नहीं देखे होंगे, ये सब चीजें देखेंगे, सडनली आप क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो आप थोड़ा सा ब्लैंक हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि पता ही नहीं है। इसलिए यहाँ पर एक मेंटरशिप, एक गाइडेंस की जरूरत पड़ती है कि ये सब पोर्शन को कैसे हैंडल करें। है तो बहुत ही आसान, लेकिन लिखना क्या है वहां पे, राइट? क्योंकि वहां तो सब्जेक्टिव पेपर है, है ना। वहां आपको लिखना है और कॉम्पैक्टली लिखना है। बहुत ज्यादा भाषण नहीं चाहिए मैथ्स में। मैथ्स में चाहिए एकदम कॉम्पैक्ट कि हाँ ये है तो ये आंसर है, सिंपल, कुछ नहीं। तो वो सारी चीजें हम लोग टेक्निक्स और वे हाउ टू राइट वो हम लोग देखेंगे इस कोर्स में, ठीक है। तो ये दो सब्जेक्ट, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस लगभग लोग बीएससी लेवल पे पढ़े होते हैं, बीटेक लेवल पे भी पढ़े होते हैं, ये आसान सेक्शन माना जाता है, लेकिन तो भी लोगों को प्रॉब्लम होता है रेसिड्यू निकालने में, इंटीग्रेशन निकालने में, कॉच इंटीग्रल फार्मूलाज में, तो भी हम लोग देखेंगे। एलपीपी लगभग लोग कर लेते हैं, जो बीटेक वाले बच्चे आते हैं उनसे हो जाते हैं क्योंकि ये लोग किए रहते हैं। बीएससी के लगभग लोग कर लेते हैं। पीडी न्यूमेरिकल भी ऐसा ही है, ये दो सब्जेक्ट की तरह नहीं है, उसको थोड़ा सा समय दिया जाए, सिस्टमेटिक वे से देखा जाए तो आराम से क्वेश्चन बनने स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। मैकेनिक्स एंड फ्लूइड डायनेमिक्स आ गया, ये थोड़ा सा फिजिक्स का पार्ट है, तो जो लोग इलेवन ट्वेल्व का फिजिक्स अच्छा होगा, राइट, है ना, एस सी वर्मा जिसने अच्छे से पढ़ा होगा, तो उनके लिए ये पार्ट बहुत आसान है। बट एनीवे ये भी हम लोग करवाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो जो भी आपका यहाँ सिलेबस है, ये हो चाहे ये हो।
दोनों ही हम लोग ट्राई करेंगे कि मैक्स टू मैक्स कवर हो विद इन टाइम। टाइम क्या है यहाँ पे, टाइम लिमिट यहाँ क्या है, छः से आठ महीने, मिनिमम छः, मैक्स टू मैक्स आठ, ठीक है। आगे पीछे थोड़ा हो सकता है लेकिन इतना ज़रूर, ठीक है। और इसमें हम लोग ट्राई करेंगे कि स्टिक टू द सिलेबस, ठीक है। लेकिन वही मेरा स्टूडेंट से हमेशा से ही ये मानना होता है कि आप जो भी एग्जाम देना चाहते हैं पहले उसके बारे में आपके पास एक क्लियर कट पिक्चर हो कि ये सिलेबस है, जैसे मैंने अभी बताया, इसमें आपने क्या-क्या अभी तक देखा है वो क्लियर होना चाहिए आपका, ठीक है। ये कोई दूसरा ऑप्शनल सब्जेक्ट की तरह मैथ्स को आप मत थोड़ा सा समझिए, राइट। यहाँ पे चीज़ें बहुत बेसिक तरीके से आएंगी। इलेवन ट्वेल्व का मैथ्स बहुत ज़रूरी हो जाएगा इन चीज़ों को समझने के लिए। तो जिन्होंने इलेवन ट्वेल्व का मैथ्स अच्छे से पढ़ा है, समझा है, उनके लिए कोर्स बहुत बेनिफिशियल होगा। हो सकता है कि वो ग्रेजुएशन लेवल पे उस तरीके के मैथमेटिक्स नहीं पढ़े होंगे, कोई बात नहीं, लेकिन अगर इलेवन ट्वेल्व में आपने मेहनत अच्छे से करा है मैथमेटिक्स में, आपने चीज़ों को समझा है, तो ये चीज़ आपके लिए प्ले हो जाएगा फिर, ओके। अगर आपने ग्रेजुएशन लेवल पे भी अच्छा पढ़ा है तब तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पढ़ पाए कोई इशू नहीं है, लेकिन बेसिक्स अगर क्लियर है आपके, जैसे मैंने बताया ये दो सेक्शन जैसे कैलकुलस, ओडी, वेक्टर पोर्शन, अगर ये सब चीज़ें आपने ध्यान से पढ़ा है फिर आगे आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है। तो ऐसा नहीं है कि आप ग्रेजुएशन में नहीं पढ़े हैं मैथ्स तो आप थोड़ा सा अनदर जोन में चले जाए कि मेरे से मैथ्स नहीं होगा, वो ऐसा नहीं है। मैथ्स आना चाहिए कि हाँ इलेवन ट्वेल्व हमने पढ़ा है, कुछ कारण की वजह से ग्रेजुएशन में आप नहीं पढ़ पाए, इट्स ओके। अभी अगर आप पढ़ कर सकते हैं छः से आठ महीने में, वो अंदर आपके अंदर वो है, और वो आपको अपने आप से पूछना है, किसी दूसरे से नहीं कि भैया मैं ये लूँ कि नहीं लूँ। आप अपने आप से पूछो कि आप उस लेवल का मेहनत कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, और डेफिनेटली आप कर सकते हो, तभी आप यहाँ के ये वीडियोस को देख रहे हो, ठीक है। तो इसलिए हम और हम लोग स्टार्ट करेंगे पूरा स्क्रैच से, और जैसा कि आप लोग को पता होगा यहाँ प्रूफ चलेगा, ओके, उस लेवल्स का प्रूफ रहेगा, ओके। तो बस छः से आठ महीने के कोर्स होंगे, सात अपना जून से स्टार्ट हो रहा है, सेवेंथ ऑफ जून से। जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स होंगे मेल कर देंगे Noble forum zero five at the rate Gmail dot com पे फॉर दिस कोर्स, ओके। और ये अभी Online Live Classes होंगी, ठीक है। कभी कोई क्लास मिस हो गया तो उसका रिकॉर्डेड आपको मिल जाएगा, बट अभी लाइव क्लासेस होंगी। और लाइव का एक अपना मजा भी है ना, एक इंटरेक्शन होता है, आप वहाँ डाउट पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं। और कुछ समय के बाद हो सकता है हम लोग ऑफलाइन भी आ जाएं इस यूपीएससी मैथ्स ऑप्शन के लिए, ठीक है। मैथ का जहाँ तक बात है, मुझे लगता है या अभी तक जितना भी मेरा एक्सपीरियंस रहा है कि पढ़ने वाला स्टूडेंट्स और पढ़ाने वाला टीचर, ये दो कॉम्बिनेशन अगर अच्छा मिल जाता है तो फिर मीडियम बहुत ज़रूरी नहीं होता कि आप कहाँ हैं, कैसे हैं, किस जगह पर हैं, चीज़ें हो जाती हैं मैथ्स में, ओके। क्या चाहिए?
पढ़ने वाला स्टूडेंट और पढ़ाने वाला टीचर, बस ये दो चीज़, ये दो कॉम्बिनेशन अगर अच्छे हैं तो चीज़ें सिंपली हो जाती हैं मैथमेटिक्स में। यहाँ कुछ बहुत ज़्यादा आपको नहीं चाहिए प्रैक्टिकल और ये सब चीज़ें, आराम से मैथ करना है, सोचना है और करना है, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट्स भी आपको लेके चलना है, राइट। मैथ के अलावा भी यूपीएससी में बहुत कुछ है। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे जैसे कि अभी हम लोग जो यहाँ पे और भी प्रिपरेशन करवाते हैं नेट जेआरएफ का, टीआरएफ का या मैथ्स में पीएचडी के लिए, वो अलग जोन है, राइट। वहाँ पे मैथ्स में डीप डाउन जाना पड़ता है, you have to go to deep down. यहाँ वैसा नहीं है, यहाँ आप ऊपर ऊपर भी रहेंगे, थोड़ा थोड़ा सा बेसिक चीज़ें क्लियर रखेंगे, आराम से आप आउट ऑफ 500, 280, 270, 290 स्कोर कर सकते हैं। मतलब ऑप्शनल्स में जनरली, मतलब ये जनरली ऑप्शनल्स में 280 लाना आउट ऑफ 500 दूसरे सब्जेक्ट में इट्स अ बिग डील। और मैथ्स में अगर थोड़ा सा आप सिस्टमैटिक रहें, चीज़ों को थोड़ा समझदारी से देखें और थोड़ा प्रैक्टिकल रहें चीज़ों को लेके कि ये सही है, ये गलत है। ब्रिलियंट होने का जरूरत नहीं, यहाँ हम लोग को कोई रॉकेट नहीं बनाना है, ओके राइट। तो उतना भी ब्रिलियंट होने की जरूरत मैथ्स में बहुत ज़रूरी नहीं है। तो हम लोग यहाँ रॉकेट नहीं बना रहे, हम लोग मैथ देख रहे हैं कि अच्छा, एक सेंसिबल डिसीजन होना चाहिए कि अच्छा ये मेरे लिए अच्छा है, ये मेरे लिए अच्छा नहीं है, ये अच्छा है इसलिए है, इसके रीजन 4-5 पॉइंट्स ये है, ठीक है। उस हिसाब से अगर आप थोड़ा सा भी अच्छा रहेंगे तो इतना स्कोर आप आसानी से कर सकते हैं। और लोगों ने ऐसा किया है, बहुत सारे ऐसे हमारे ऑफिशियल स्टूडेंट्स नहीं, अनऑफिशियल ऐसे रहे हैं जो उन्होंने टाइम टाइम पे गाइडेंस लिया है और कवर किया है, ठीक है। उनको कुछ कुछ डाउट्स हुए थे ये सब सेक्शंस में, हम लोगों ने उसको हेल्प करा, हो गया। यहाँ के ऑफिशियल स्टूडेंट नहीं है, ओके, बट लास्ट में वो आ गए थे, उनको हेल्प चाहिए था, वी हैव हेल्प देम। तो इसीलिए बोल रहे हैं अगर आपकी चीज़ें कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, आपको ये पता है कि मेरे को करना क्या है, आप बहुत ब्रिलियंट नहीं भी है तो भी ये चीज़ आ सकता है, ठीक है। और लोगों ने लाए हैं, और अच्छा मेहनत करेंगे तो आप 300 तक जा सकते हैं। और यहाँ ये सब चीज़ें पॉसिबल हैं, इसलिए ये चीज़ देख के लोग इसको लेते हैं। लेकिन ये भ्रम में नहीं आना आपको, आपको ये देखना है कि हाँ मुझे मैथ पसंद है और मैं इसमें और सब जितने भी बाकी ऑप्शनल्स हैं उनसे ज़्यादा यहाँ अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता हूँ विद इन टाइम। जितना टाइम मैं उन ऑप्शनल्स को दूंगा और इसको दूंगा, इसमें मैं ज़्यादा मेरी प्रोबेबिलिटी है अच्छे मार्क्स लाने की। ये अगर आपके थॉट हैं और उस पर अगर आपका पीछे का कुछ एक्सपीरियंस है जो आपके इस रीजनिंग को सपोर्ट कर रहा है, then it is very good, ठीक है। अगर उसमें नहीं वो सपोर्ट मिल रहा है तो एक बार ठंडे दिमाग से सोचिए कि आपके लिए क्या ऑप्शनल्स है, ओके। चूंकि मैं मैथ पढ़ाता हूँ तो मैं मैथ्स की ही बातचीत करूंगा, ओके। तो ये है मैथ्स ऑप्शनल का सिनेरियो। तो अच्छे से अगर सिस्टमेटिक तरीके से रहें तो बहुत बड़ी बात नहीं है इतना मार्क्स लाना, और अच्छे से पढ़ेंगे और अच्छे मार्क्स आ सकते हैं, ठीक है। तो जो लोगों का मैथ्स बैकग्राउंड है उनका अच्छा बात है, जो बीएससी में मैथ्स पढ़े हैं या बीटेक में भी मैथ्स को अच्छे से सीरियसली करा है, जो भी लोग आईआईटीज़ में या एनआईटीज़ में है या दूसरे इंजीनियरिंग कॉलेजेस में है और मैथ्स को ऑप्शनल की तरह सोच रहे हैं, तो ये कोर्स उनके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, ठीक है। और अच्छे से आप पढ़ेंगे, अच्छा करेंगे। होप अभी तक जो नेट गेट और, और सब रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में जो यहाँ रिजल्ट हुआ है उस टाइप का हो सकता है हम लोग यूपीएससी में भी अगर ऐसे स्टूडेंट्स हमारे यहाँ मेहनत करें तो हो सकता है अच्छा हो। ओके, तो इसलिए जिनको जुड़ना है, जिनको मैथ पसंद है, अच्छे से मैथ पढ़ना चाहते हैं और चीज़ों को बहुत डीप डाउन जाने की, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, इस कोर्स में हम लोग बहुत डीप डाउन जाने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा बहुत हम लोग यहाँ पे जा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ज़रूरत है उस, उस टाइप की चीज़ों को सोचने की, है ना, क्योंकि एब्स्ट्रैक्ट है ये, तो थोड़ा एक एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, एक सोच, उस टाइप की यहाँ पे ज़रूरत पड़ सकती है, बाकी नहीं ज़रूरत है। आप ऊपर ऊपर भी हैं लेकिन थोड़ा सा फाउंडेशन आपका अच्छा है, काम बन सकता है और बहुत अच्छे से काम बन सकता है। ओके, ताकि बाकी भी चीज़ें जो आपकी हैं, जीएस है, बहुत सारी चीज़ें हैं, उसको आप साथ साथ पैरेलली अच्छे से मैनेज कर पाओ। तो एक अच्छा स्ट्रैटेजी, एक अच्छा मेंटरशिप और स्टूडेंट्स जो इस चीज़ को लेके अच्छे से चले, ये लेने से चीज़ें अच्छी मैथमेटिक्स हो सकती हैं और विद इन टाइम आप अच्छा स्कोर यहाँ कर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट सीरियस हैं मेल कर देंगे Noble Forum 05 पे, जैसा मैंने बताया, और साथ अपना जून से, सेवेंथ ऑफ जून से ये कोर्सेज स्टार्ट हो रही है ऑनलाइन लाइव। ऑफलाइन के लिए हम लोग बहुत ही जल्द इसको स्टार्ट करेंगे, चाहे करोल बाग हो, राजेंद्र नगर हो या जो भी अपना जीएस रहे हो, विल स्टार्ट, ठीक है, उसकी टेंशन नहीं है, बट अभी Online Live Classes होंगे, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग 7 जून से। Till then enjoy the subject and take care. Okay, bye.